अब आओ सबसे पहले सवाल पे कि अभिनंदन 5.0 और 4.0 वालों का कैसे होगा। मैं आपको बता दे रहा हूं, हमारी बात चल रही है, पहले भी बात हो गई थी, फिर से बात चल रही है। अगर वहां पर पॉसिबल हो पाता है तो वहां पर, अगर वहां पर पॉसिबल नहीं हो पाता तो एक अलग ऐप पर, वहां के लिए भी मैंने पूरी बात कर रखी है। किसी भी तरह की आपको घबराने की कोई बात है नहीं है। आपको गूगल फॉर्म मिल जाएगा, आप उसमें अपनी डिटेल्स डाल देना। डिटेल्स डालने के बाद जिन जिन्होंने जिन्होंने भी बैच ले रखा होगा उनका बैच एक्टिवेट हो जाएगा और उसके दो दिन बाद आपकी क्लासेस वहां पर शुरू हो जाएंगी। ठीक है जी, एक चीज तो ये, ठीक है। और किसी भी तरह से आपको कोई परेशानी नहीं होगी, ये बात की मैं आपको बता रहा हूं, ठीक है। और मैं आपको यही बात कह रहा हूं, अब आगे से आ, आगे आप रुक जाइए, अभिनंदन बैच को कहीं से भी मत खरीदिए। मैं आपको यही रिक्वेस्ट कर रहा हूं, सिर्फ उसी बैच की बात कर रहा हूं, बाकी आप कुछ भी खरीदिए, कुछ भी करिए, वो आपकी इच्छा है। क्योंकि उनके लिए वो मेरे मेरे पास आप अगर वहां से वो डाटा भरेंगे फिर आगे वो चीजों को फैच करना मुश्किल हो जाएगा, ठीक है। आप प्लीज, मैं आपको यही बार बार कह रहा हूं, आगे आप वहां से लेना रुक जाइए, फिर मैं बता दूंगा आगे जो नया बैच आएगा वो कहां आएगा, कैसे आएगा। जिन्होंने ले रखा है उनके लिए गूगल फॉर्म आ जाएगा, वो उसको भर देंगे तो हम आगे से जो भी चैप्टर है वो वहां से कंटिन्यू कर देंगे, ठीक है। एक या दो दिन का समय लग जाएगा, उसके लिए आप टेंशन मत लीजिए, उसके लिए आप परेशान मत होइए, ठीक है। और हाँ, अगर आपने super thirty volume two order की है या वन ऑर्डर की है, हाँ ठीक है, तो आप उस आपको वो बुक वहीं से ऑर्डर वहीं से मिल जाएगी, ऐप से मिल जाएगी, वहीं से आपके पास पहुंच जाएगी, ठीक है। आप उसकी टेंशन मत लीजिए। और हाँ, आपने क्यों छोड़ा, कैसे किया, वो सब हमारी आपस की बातचीत है यार, उसके ऊपर कोई रोला रप्पा है ही नहीं है, ठीक है। और फिर वही वाली कहानी मुझे याद आती है कि लोग तो बोलते रहेंगे, लोगों का क्या है, इसके ऊपर एक बात ही हो जाए फिर आज, ठीक है। मैंने आपको बहुत मोटिवेट किया है तो खुद को भी मोटिवेट मैं रखता ही हूं। एक बार एक एक व्यक्ति था, वो अपने पिताजी के साथ जा रहा था और दोनों एक घोड़े को लिए हुए चल रहे थे, अपनी चाल में चल रहे थे। चलते चलते किसी ने कह दिया कि अरे यार कैसे लोग हैं, एक घोड़ा ले घूम रहे हैं और खुद पैदल चल रहे हैं, इनका दिमाग देख ले। तो उन दोनों ने घोड़े की सवारी शुरू कर दी। जैसी दोनों घोड़े पर बैठे तो कुछ दूरी पर गए तो वहां पर उनको लोग मिल गए। लोग कहते कैसे लोग हैं यार, घोड़े को मारकर मानेंगे, घोड़े के ऊपर दोनों चढ़कर बैठ गए, इतने भारी भारी हैं। फिर उसने क्या किया, फिर दोनों नीचे आ गए। फिर किसी ने समझाया कि तेरे पिताजी तो वृद्ध हैं, तू पिताजी को घोड़े पर बैठा दे, खुद पैदल पैदल चल पड़। चलो जी, उस बंदे ने ऐसे भी सुन ली, वो खुद पैदल पैदल चल पड़ा और अपने पिताजी को घोड़े पर बैठा दिया। थोड़ी दूर और चला तो आगे दो चार बंदे और मिल गए। उन्होंने कहा अरे भाई कैसा पिता है, तेरा बेटा तो नीचे पैदल चल रहा है, तू ऊपर घोड़े पर बैठा है, कैसा जमाना आ गया है। अब पिताजी नीचे उतर गए, बेटे को ऊपर बैठा दिया। फिर थोड़ी देर आगे चले तो लोग और मिल गए, तो उन्होंने कहा अरे कैसा जमाना आ गया, बेटा घोड़े पर बैठा है, पिता वृद्ध हो गया है और ये कैसे लाड़ साहब बन के घोड़े पर बैठ गया है। थोड़ी दूर भाई अब बेटा भी नीचे ही आ लिया। अब उन दोनों ने तंग होकर कहा कि भाई दुनिया तो किसी तरह से मान ही नहीं रही। उन्होंने घोड़े को अपने सर पे उठा लिया कि एक यही काम बचाया अब करना, चलिए भी करके देख लूं। भाई अब जैसे ही उन्होंने घोड़े को अपने सर पे उठाया तो लोग आगे बढ़े, वो थोड़ा सा दूर जाते ही फिर वो लोग कहने लगे अरे यार कैसे मूर्ख आदमी है, घोड़े को ही सिर पर उठाकर घूम रहे हैं, लोग घोड़े पर बैठते हैं, इन्होंने घोड़े को उठा रखा है। आज की सिचुएशन के हिसाब से ये कहानी बिल्कुल सेट बैठती है। किसी को कुछ लेना नहीं है, किसी को कुछ देना नहीं है, दो कदम कोई आगे बढ़े या पीछे हटे, ठीक है, लोगों को ये जरूर लगता है कि तू ये क्यों कर रहा है, तेरे क्या हो गया है, ठीक है। वो वाली कहानी भी मुझे अक्सर याद आ जाती है कि भाई कील खुब तो रही थी, चूल तो इसके उठ रही थी, ठीक है, पर इतनी भी नहीं खुब रही थी कि ये उठ जाए, ठीक है। चलिए यही सब बातें हैं मेरे पास, तो आपके लिए कंटेंट है मेन, तो भाई कंटेंट ही चलता है, ठीक है। तो किसी भी तरह से परेशान ना हो।